Welcome to Focus Power. तो आज की जो अपडेट होने वाली है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की तरफ से वैकेंसीज का नोटिफिकेशन आउट किया गया है। तो इसमें क्या क्या क्राइटेरिया रहने वाला है, कौन कौन एलिजिबल रहने वाले हैं, क्या प्रोसेस रहने वाला है, सबको डिस्कस करेंगे वीडियो में, तो लास्ट तक बने रहें। ये आप देख पा रहे होंगे न्यू दिल्ली 17 अगस्त 2024 को ये नोटिफिकेशन आउट किया गया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की तरफ से। तो यहाँ पे एप्लीकेशन इन्वाइट करे गए हैं, ऑनलाइन एप्लीकेशन, आपको ऑनलाइन फॉर्म फिल करना है। इंडियन सिटीजन जो कि 80 पोस्ट के लिए वैकेंसीज निकाली गई है, जूनियर कोर्ट अटेंडेंट के लिए निकाली गई है, जिसमें लेवल थ्री का पे स्केल आपका रहने वाला है। बेसिक पे आपका जो रहेगा इक्कीस हज़ार सात सौ प्लस जो अलाउंस रहते हैं वो आपका रहने वाला है, मतलब लगभग आपको छियालीस हज़ार दो सौ दस रुपये पर मंथ आपकी यहाँ पे सैलरी रहने वाली है। नंबर ऑफ वैकेंसीज कम या ज़्यादा हो सकती है, ये आपको बताया गया है। जो रहने वाला है junior court attendant cooking non के लिए रहने वाले। क्वालिफिकेशन आप देख पा रहे होंगे, दसवीं पास कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Tenth standard conducted by any board institute recognise by government, तो किसी भी उससे आपने दसवीं पास करी है मान्यता प्राप्त बोर्ड से, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ में सेकंड चीज़ इसमें जो दसवीं के साथ मांगा गया है, वन ईयर का फुल टाइम डिप्लोमा मांगा गया है कुकिंग में या कलनरी आर्ट्स में किसी भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से। अगर आपके पास टेंथ के बाद कुकिंग का डिप्लोमा है वन ईयर का फुल टाइम, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। थर्ड जो पॉइंट है ये एक्स सर्विसमैन के लिए, एक्स सर्विसमैन के पास अगर डिप्लोमा नहीं है तब भी वो अप्लाई कर सकते हैं, बस उनको जो अथॉरिटी रहती है उसके द्वारा जो सर्टिफिकेट जनरेट किया हो कुकिंग या कैटरिंग फील्ड में वो आपके पास होना चाहिए, तो एक्स सर्विसमैन वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद आपको थ्री ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए, चाहे किसी भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में हो, होटल में हो या रेस्टोरेंट में हो, आपको कुकिंग का एक्सपीरियंस होना चाहिए तीन साल का, तो आप इसमें एलिजिबल रहने वाले हो। दसवीं चाहिए, डिप्लोमा चाहिए और थ्री ईयर का इसमें एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए किसी भी होटल्स में या रेस्टोरेंट में। फिर आ जाते हैं एज की रिक्वायरमेंट में। एज क्या रहने वाली है, अट्ठारह से सत्ताईस साल वाले कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बाकी S C S T O B C candidate जो भी हैं और फिजिकल एक्स सर्विसमैन जिन जो भी इनका रिलैक्सेशन होता है सेंट्रल गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग तीन साल पाँच साल, ये सब आपको दिया जाएगा। एज जो एज जो काउंट होगी एक अगस्त दो हज़ार चौबीस को ये काउंट होने वाली है, जो भी आपकी एज लिमिट यहाँ पे रहने वाली है। मोड ऑफ सिलेक्शन आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, हिंदी इंग्लिश दोनों में एग्जाम होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप का एग्जाम होगा। उसके बाद प्रैक्टिकल ट्रेड टेस्ट होगा, यानी कुकिंग का जो टेस्ट होगा वो होने आप वो आपका होने वाला है। रिटन टेस्ट की बात करते हैं, रिटन टेस्ट में जनरल नॉलेज और कुकिंग के संबंधित क्वेश्चन होने वाले हैं। जनरल नॉलेज के तीस क्वेश्चन होंगे, कुकिंग से संबंधित होंगे सत्तर क्वेश्चन, सत्तर मार्क्स के आपका ये रहने वाला है। यह क्वेश्चन है, मार्क्स के मार्क्स भी हो सकते हैं इतने, तीस मार्क्स के तीस क्वेश्चन, सत्तर मार्क्स के सत्तर क्वेश्चन, यानी सौ नंबर का भी ये पेपर हो सकता है। इसमें मार्क्स के द्वारा डिवाइड किया गया है। Sixty percent marks in each component, तो सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपको चाहिए मिनिमम क्वालिफाई करने के लिए। फिर आ जाते हैं प्रैक्टिकल स्किल टेस्ट पे, जिसमें कि टेस्ट होगा कुकिंग और हाइजीन का, मतलब साफ सफाई से लेके कुकिंग का सब चीज़ का इसमें ध्यान रखा जाएगा, जिसमें सत्तर मार्क्स का आपका रहने वाला है और बाकी का जो अदर तीस मार्क्स है वो इंटरव्यू के बेस पे रहने वाला है। तो टोटल दो सौ नंबर का आपका सिलेक्शन का क्राइटेरिया रहने वाला है। सिक्सटी परसेंट मिनिमम इसमें मार्क्स आपके होने चाहिए दोनों इसमें। एग्जामिनेशन सेंटर आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, नंबर ऑफ टेस्ट सेंटर, तो ये आप देख सकते हैं अपनी नियर बाय सिटी में जिस भी स्टेट में आप रहते हैं उससे किसी ना किसी नियर बाय सिटी या आपके जो आसपास का जो स्टेट है वहाँ पे आपको सेंटर एग्जामिनेशन के देखने को मिल जाएंगे। नब्बे मिनट का रिटर्न एग्जामिनेशन का रहने वाला है, टेस्ट जो रहेगा नब्बे मिनट का रहने वाला है। बाकी फाइनल लिस्ट जो भी प्रिपेयर की जाएगी वो आपका जो सारा क्राइटेरिया फुलफिल हो जाएगा, रिटन टेस्ट और स्किल टेस्ट, उसके बाद इंटरव्यू के बाद तभी आपको फाइनल बुलाया जाएगा। इसके बाद आते हैं रजिस्ट्रेशन और फीस एंड फीस पेमेंट पे। तो रजिस्ट्रेशन का जो criteria, last date of recipient application तो कब है, बारह सितंबर 2024। बारह सितंबर इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। तेईस आठ से फॉर्म अप्लाई शुरू हो चुके हैं और चार सौ रुपये और दो सौ रुपये यहाँ पे फीस रहने वाली है। चार सौ रुपये जो जनरल कैटेगरी कैंडिडेट है, दो सौ रुपये जो रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं या वुमेन कैंडिडेट है उनके लिए दो सौ रुपये यहाँ पे फीस रहने वाली है। लास्ट डेट आपको एक बार फिर से रिमाइंड करा दूँ, बारह सितंबर दो हज़ार चौबीस आपकी लास्ट डेट यहाँ पे होने वाली है। बाकी ड्यूटीज़ एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी आप देख सकते हैं, आपको फूड प्रिपेयर करना है और जो भी एक कुक की ड्यूटी होती है वो सब यहाँ पे इंक्लूड कर दी गई है। आप अप्लाई करने से पहले एक बार डिटेल में पढ़ सकते हैं। पीडीएफ मैं टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आप यहाँ पे लिंक लिंक देख पा रहे होंगे, Supreme Court of India dot G O V dot in, इस वेबसाइट पे जाके आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ये थी आज की अपडेट। इसी तरह की जॉब अपडेट के लिए चैनल के साथ जुड़े रहें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।